Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान रीट भर्ती परीक्षा लेवल टू एसएसटी यानी कि सामाजिक अध्ययन के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज शुरू की गई थी, जिसमें अपने 20 मॉडल पेपर हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। आज अपना इसमें 21 नंबर का मॉडल पेपर है। रोजाना आपको एक मॉडल पेपर का टेस्ट है वो अवश्य देना है। अगर आप पीछे हैं तो दोस्तों दो तीन मॉडल पेपर का टेस्ट देके रोजाना हमारे नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा REET Sst Model Paper के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाके पिछले 20 मॉडल पेपरों का टेस्ट है वो अवश्य दें। सबसे पहले दोस्तों अपन बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के 30 प्रश्न करेंगे, ठीक है। तो देखिए मित्रों, यहाँ पर पहला प्रश्न, कक्षा कक्ष में विद्यार्थियों का अधिगम परिलक्षण है, बताइए किसका है? बताइए, कक्षा कक्ष में विद्यार्थियों का अधिगम परिलक्षण, परिलक्षण है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अभिरुचि और अभिप्रेरणा का, अभिरुचि और अभिप्रेरणा का। 4 नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सेकंड नंबर प्रश्न है इसमें देखिए, कक्षा कक्ष को सक्रिय अधिगम केंद्र बनाने के लिए अध्यापक को अपना अधिकांश समय व्यतीत करना होगा। कक्षा कक्ष को सक्रिय अधिगम बना, सक्रिय अधिगम केंद्र बनाने के लिए अध्यापक को अपना अधिकांश समय व्यतीत करना होगा। तो दोस्तों बताइए व्यतीत कहाँ करना होगा? तो दोस्तों किसके कार्य करवाकर? तो दोस्तों देखिए, बच्चों द्वारा एक दूसरे के प्रति गैर आक्रामक तरीकों से संप्रेक्षण तथा समूह में कार्य करवाकर दोस्तों अपना अधिकांश समय व्यतीत करना होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अपना इसमें 1 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 3 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, बच्चों द्वारा आलोचनात्मक चिंतन न सीखने का कारण है। बताइए, बच्चों द्वारा आलोचनात्मक चिंतन न सीखने का कारण क्या है? 4 ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। तो देखिए दोस्तों, कक्षा कक्षों का उच्च रूप से अनम्य होना तथा दूसरों का यानी कि उत्तरों का मूल्यांकन भी उसी प्रकार होना। कक्षा कक्षों का उच्च रूप से अनम्य होना तथा उत्तरों का मूल्यांकन भी उसी प्रकार होना। ये दोस्तों नीचे लिखी समस्याओं में से किसका अध्ययन व्यक्ति अध्ययन पद्धति द्वारा कर सकते हैं? नीचे लिखी समस्याओं में से किसका अध्ययन व्यक्ति अध्ययन पद्धति द्वारा कर सकते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों, एक छात्र रोज कक्षा में सोता है, एक छात्र रोज कक्षा में सोता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें 3 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। 5 नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, कक्षा शिक्षण में एक शिक्षक द्वारा छात्रों के समक्ष एक कार्ड पर वृत्त तथा दूसरे कार्ड पर इलिप्स यानी कि अंडवृत्त का प्रदर्शन किया जाता है तथा दोनों में छात्रों से अंतर करने के लिए कहा जाता है। शिक्षक द्वारा गहने की किस अधिगम प्रक्रिया का सहायता यानी कि सहारा लिया जाता है? बताइए।
दोबारा देखिए इस प्रश्न को, कक्षा शिक्षण में एक शिक्षक द्वारा छात्रों के समक्ष एक कार्ड पर वृत्त तथा दूसरे कार्ड पर इलिप्स अंडवृत्त का प्रदर्शन किया जाता है तथा दोनों में छात्रों से अंतर करने के लिए कहा जाता है। शिक्षक द्वारा ज्ञान की किस अधिगम प्रक्रिया का सहारा लिया जा रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें अपवर्त्य विभेदीकरण अधिनियम। ठीक है, अपवर्त्य विभेदीकरण अधिगम का सहारा लिया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, चरित्र को निश्चित करने वाला कारक नहीं है। बताइए, चरित्र को निश्चित करने वाला कारक है वो कौन सा नहीं है? तो मित्रों इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें कौन सा, तो वो है आर्थिक वातावरण। कौन सा है वातावरण? आर्थिक वातावरण है। तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। देखिए प्रश्न आपको थोड़े से भी अगर कठिन लगे या इजी लगे तो आपको देखने जरूर सारे प्रश्न है। ठीक है, देखिए आगे यहाँ पे प्रभावी शिक्षण अधिगम का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें छात्र सहभागिता, छात्र की रुचि। तो दोस्तों इसमें दोनों ही सही है, तो इसका राइट आंसर तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, एक तथा दो दोनों। आगे देखिए इसमें आठ नंबर का प्रश्न है, कक्षा कक्ष अधिगम में एक छात्र की अधिगम की स्थिति में उत्तरोत्तर वृद्धि हो रही है, इसके प्रदर्शन के लिए किस प्रकार का वक्र का प्रदर्शित किया जाएगा? बताइए। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, जल्दी से देखिए। तो देखिए मित्रों इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें सरल रेखीय वक्र। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सरल रेखीय वक्र के माध्यम से छात्र के अधिगम में होने वाली उत्तरोत्तर वृद्धि को प्रदर्शित किया जाता है। ठीक है, शेष सभी वक्रों का जो संबंध है वो पृथक पृथक अधिगम स्थितियों के प्रदर्शन से होता है। तो अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कौन सा परीक्षण छात्रा की सृजनात्मकता के मापन से संबंधित नहीं है? कौन सा परीक्षण है छात्रा के सृजनात्मकता के मापन से संबंधित नहीं है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें प्रत्यक्ष प्रश्न विधि परीक्षण। प्रत्यक्ष प्रश्न विधि परीक्षण है, तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, किशोर व किशोरियां, किशोर व किशोरियां एक दूसरे के प्रति आकर्षित होते हैं। किशोर व किशोरियां एक दूसरे के प्रति आकर्षित होते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है किशोरावस्था के मध्य चरण में। तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, किशोरावस्था के मध्य चरण में। नेक्स्ट आगे देखिए, इसमें एक व्यक्ति की यदि मौखिक आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं की जाए तो उनमें कौन सी आदतों का विकास होगा? एक व्यक्ति की यदि मौखिक आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं।
अधिक खाना, अंगूठा चूसना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बारह नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, निम्न में से किस मनोवैज्ञानिक ने शरीर के आधार पर व्यक्तित्व का विभाजन किया है? निम्न में से किस मनोवैज्ञानिक ने शरीर के आधार पर व्यक्तित्व का विभाजन किया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें क्रेचमर। ठीक है, चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, क्रेचमर। आगे देखिए, सामाजिक अंतः क्रिया मॉडल में मूल्यांकन प्रक्रिया, सामाजिक अंतःक्रिया मॉडल में मूल्यांकन प्रक्रिया। दोस्तों मूल्यांकन प्रक्रिया है वो समस्या समाधान पर आधारित है, छात्रों द्वारा सूचनाएं एकत्र कराती है, में निबंधात्मक प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कुसमायोजन में दो प्रकार के प्रत्युत्तर निहित रहते हैं। कुसमायोजन में दो प्रकार के प्रत्युत्तर निहित रहते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें मानसिक एवं व्यवहारिक। तो इसमें एक नंबर दो सॉरी दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा, मानसिक एवं व्यवहारिक। आगे देखिए, पिछड़े बालकों के चयन की विधि निम्नांकित में से कौन सी है? बताइए, पिछड़े बालकों के चयन की विधि निम्नांकित में से कौन सी है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, देखिए मनोवैज्ञानिक विधि, खेल विधि, निष्पत्ति विधि। तो ये तीनों विधियां हैं, ये दोस्तों पिछड़े बालकों के चयन की विधि है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। ठीक है, तो अपना इसमें चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, एक बालक प्रतिदिन कक्षा से भाग जाता है, वह बालक है। एक बालक है प्रतिदिन कक्षा से भाग जाता है, वह बालक कौन सा है? तो दोस्तों वह बालक है पिछड़ा बालक। तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से बुद्धि परीक्षण नहीं कहा। तो दोस्तों बताइए, निम्न में से बुद्धि परीक्षण नहीं है तो कौन सा नहीं है बुद्धि परीक्षण, बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों वेल समायोजन परीक्षण। में देखिए दोस्तों, स्पीयरमैन के अनुसार जो तत्व हैं, बताइए बताइए स्पीयरमैन के अनुसार सॉरी जी तत्व है, ठीक है, जी तत्व है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें जन्मजात और अर्जित, ये दोनों दोस्तों क्या है, जी तत्व है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें तीन नंबर का ऑप्शन एक एवं दो दोनों। ठीक है, उन्नीस नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, बुद्धि परीक्षण को कितने भागों में विभक्त किया गया है? तो दोस्तों ये तो सभी को पता होगा, बुद्धि परीक्षण है वो दो भागों में विभक्त किया गया है। तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, छात्रों के व्यक्तित्व को मापने और परामर्श देने के लिए किस पद्धति का प्रयोग किया जाता है? छात्रों के व्यक्तित्व को मापने और परामर्श देने के लिए किस पद्धति का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सकारात्मक विधि का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, व्यक्तियों में किसके कारण आनुवांशिक रूप से भिन्नता होती है? व्यक्तियों में किसके कारण आनुवांशिक रूप से भिन्नता होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें जीन्स के अनुसार। तो तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, किस मनोवैज्ञानिकों ने अधिगम विधि के रूप में बाह्य प्रेरणा को आंतरिक प्रेरणा की तुलना में निरंतर यानी कि निम्नतर बताया है? बताइए, किस मनोवैज्ञानिकों ने अधिगम विधि के रूप में बाह्य प्रेरणा को आंतरिक प्रेरणा की तुलना में निम्नतर बताया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें प्रेक्सी, रॉबिन्सन एवं होरक्स ने बताया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर, सॉरी दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, अभिवर्ती मापने का कार्य प्रारंभ किया, बताइए किसने किया था अभिवर्ती मापने का कार्य प्रारंभ? तो ये किया था दोस्तों थर्स्टन ने। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा थर्स्टन ने। नेक्स्ट चौबीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, बालक एवं संकल्पना को सीखे एवं, यहाँ पे देखिए दोबारा देखिए इस प्रश्न को, बालक उसी समय सीखेगा जब वह सीखने हेतु तत्पर हो, अर्थात उसकी परिपक्वता इतनी होगी कि वह उस कौशल अथवा संकल्पना को सीखे। यह प्रत्यय थॉर्नडाइक के किस नियम से संबंधित है? तो यह थॉर्नडाइक के किस नियम से संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है तत्परता के नियम से संबंधित है। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। पच्चीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, किसने यह दावा किया कि सभी भाषाओं में होने वाले कुछ सार्वभौमिक गुण जन्मजात होते हैं? बताइए, किसने यह दावा किया कि सभी भाषाओं में होने वाले कुछ सार्वभौमिक गुण जन्मजात होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें नोम चोम्स्की। ठीक है, तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, हमारे मस्तिष्क का कितना भाग चेतन है और कितना भाग अचेतन? बताइए, हमारे मस्तिष्क का कितना भाग चेतन है और कितना भाग अचेतन? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें एक बटा दस और नौ बटा दस। तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सत्ताईस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, किस अवस्था में बालक न्याय और ईमानदारी के प्रति प्रबल भावनाएं व्यक्त करने लगता है? किस अवस्था में बालक न्याय और ईमानदारी के प्रति प्रबल भावनाएं व्यक्त करने लगता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बाल्यावस्था में। दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बालक के विचार किस अवस्था में प्रौढ़ों के विचार के अधिक निकट होते हैं? बालक के विचार किस अवस्था में प्रौढ़ों के विचारों के अधिक निकट होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सात से ग्यारह वर्ष तक। तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। उनतीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, खेल और कार्य में अंतर समझने की अवस्था है। खेल और कार्य में अंतर समझने की अवस्था है वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों किशोरावस्था।
तो वो है दोस्तों मूल प्रवृत्ति। तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, मूल प्रवृत्ति। अब दोस्तों अपन फटाफट है वो हिंदी के तीस प्रश्न है वो करेंगे। कितने प्रश्न आपके हिंदी के पाठ में सही होते हैं तो वो आपको दोस्तों याद रखना है, ठीक है। जो जो गलत हुए हैं उनको सही करना है। फटाफट अपन करेंगे ये तीस प्रश्न। यहाँ पर देखिए, लोकोक्ति का अर्थ है, लोकोक्ति का अर्थ क्या है? तो दोस्तों लोक में प्रचलित उक्ति, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट, समास का शाब्दिक अर्थ होता है, ये तो सभी को पता है समास का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो दोस्तों वो होता है असंक्षिप्त, ठीक है। राइट आंसर इसमें दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, जिस व्यक्ति की पत्नी मर गई हो उसे कहा जाता है, जिस व्यक्ति की पत्नी मर गई हो उसे कहा जाता है, उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है दोस्तों विदुर। दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा विदुर। आगे देखिए, हाथ पांव फूल जाना मुहावरे का अर्थ है, हाथ पांव फूल जाना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो दोस्तों इस मुहावरे का अर्थ हो जाएगा इसमें बुरी तरह घबरा जाना। तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, जो सब कुछ जानता है वाक्यांश के लिए एक शब्द है, जो सब कुछ जानता है वाक्यांश के लिए एक शब्द है, तो वो क्या है? तो वो है दोस्तों इसमें सर्वज्ञ। चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से यानी कि निम्नलिखित में शब्दालंकार कौन सा है? शब्दालंकार कौन सा है बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें अनुप्रास है, ये शब्दालंकार है। तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, नीचे दिए गए पद्यांश को पढ़कर अपने को दोस्तों क्या करना है, उत्तर देना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, जीवन के नए अभिनव सपनों को भू पर तुम्हें उतारना, पावन स्वर्ग गंगा लाने की करो भागीरथ साधना, कल्पवृक्ष बो तुम जिसमें सर्व सिद्धि का फल लगे, राग प्रभाती का गाओ जिससे प्रसुप्त जीवन। बताइए, सैंतीस नंबर प्रश्न है, उपयुक्त पद्यांश का सही शीर्षक होगा, उपयुक्त पद्यांश का सही शीर्षक है वो क्या होगा? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें सर्वसिद्धि की कामना, तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, प्रसुप्त जीवन जगाने में निहित शब्द है, प्रसुप्त प्रसुप्त जीवन जगाने में निहित शब्द शक्ति है, तो बताइए कौन सी है, कौन सी शब्द शक्ति है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें रूढ़ी लक्षणा। दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा रूढ़ी लक्षणा। नेक्स्ट है, महायज्ञ प्रारंभ होने से तात्पर्य है, महायज्ञ प्रारंभ होने से तात्पर्य क्या है? तो वो तात्पर्य है दोस्तों नवनिर्माण के प्रयास से, ठीक है। तो इसमें चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, अभिनव सपनों का साकार करने के लिए आवश्यक है, अभिनव सपनों को साकार करने के लिए आवश्यक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों भागीरथ साधना। तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब दोस्तों अपन है वो यहाँ पे देखिए गद्यांश को पढ़कर उत्तर देना है, लेकिन गद्यांश को पढ़ने को पढ़ना कोई जरूरी नहीं है। तो यहाँ पे देखिए इकतालीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए मुझे पद में सर्वनाम का भेद है, मुझे पद में, मुझे पद में सर्वनाम का भेद है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों अपना इसमें पुरुषवाचक। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष शब्द में समास है, प्रतिवर्ष शब्द में समास है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों अव्ययीभाव समास है। नेक्स्ट है, लायक शब्द का विलोम है, लायक शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? तो वो हो जाएगा दोस्तों इसमें नालायक। ठीक है, आगे देखिए, विजोदघोषी पद का संधि विच्छेद व संधि का नाम क्या है? तो दोस्तों बताइए, यहाँ पे तो आपको पता चल गया होगा, मैं काफ़ी बार बता चुका हूँ आपको, जहाँ पर भी आपको एक मात्रा ऊपर दिख जाए तो उसमें गुण संधि का प्रयोग होता है। ठीक है, तो यहाँ पे विजय प्लस उद्घोषी गुण संधि का प्रयोग हुआ है, इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। पैंतालीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, निम्न में से शब्द का तद्भव क्या होगा? तो इसका तद्भव हो जाएगा दोस्तों गोबर, तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, लोकोक्ति के संबंध में असत्य कथन कौन सा है? लोकोक्ति के संबंध में असत्य कथन कौन सा है? तो देखिए लोकोक्ति वाक्यांश होती है, लोकोक्ति वाक्यांश होती है, ये कथन है, ये गलत दे रखा है, बाकी और सारे कथन है वो बिल्कुल सत्य है। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, है वर्ण का उच्चारण स्थान है, है वर्ण का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो वो है दोस्तों कंठ है, है वर्ण का ये उच्चारण स्थान है। तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बंधन का विपरीतार्थक शब्द नहीं है, बताइए बंधन का विपरीतार्थक शब्द है वो कौन सा नहीं है? ये तो पता होगा दोस्तों आपको। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है अपना इसमें देखिए निर्बंध, मुक्ति, मोक्ष, ये तीनों है, तो यहाँ पे कैद नहीं है, तो अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, गदा का समानार्थक शब्द कौन सा है? गदा का समानार्थक शब्द है तो दोस्तों देखिए खर, दूसर और रासब, ये क्या है? ये तीनों, ये दोस्तों गदा का समानार्थक शब्द है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उक्त सभी। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में बहुवचन शब्द है, बताइए निम्नलिखित में बहुवचन शब्द कौन सा है? तो वो है दोस्तों दाम, दाम है, ये क्या है? ये बहुवचन शब्द है, तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, संरचनाओं में महत्व दिया जाता है, संरचनाओं में महत्व किसको दिया जाता है? संरचनाओं में महत्व दोस्तों अर्थ को दिया जाता है। दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, अर्थ को दिया जाता है। आगे देखिए, अध्यापक द्वारा कक्षा में किए गए व्यक्तिक वाचन को कहते हैं, अध्यापक द्वारा कक्षा में किए गए व्यक्तिक वाचन को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसको बोलते हैं आदर्श वाचन। तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, आदर्श वाचन। आगे देखिए, निम्न में से उपचारात्मक शिक्षण विधि कौन सी है? उपचारात्मक शिक्षण विधि कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना।
प्रश्न है तो वो है परंपरागत उपचारी शिक्षण और मनोवैज्ञानिक उपचारी सॉरी उपचारी शिक्षण, ठीक है, परंपरागत उपचारी शिक्षण और मनोवैज्ञानिक उपचारी शिक्षण। तो इसका चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, उपरोक्त ए व दो। आगे देखिए, इसमें संरचनाओं के चयन में महत्व दिया जाता है। संरचनाओं के चयन में किसको महत्व दिया जाता है? तो दोस्तों ये महत्व दिया जाता है उपरोक्त सभी को, संरचना सॉरी सरलता, शिक्षण योग्य और बोधगम्यता, ठीक है, चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, संरचनात्मक आयाम का सिद्धांत है। संरचनात्मक आयाम का सिद्धांत कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें छात्रों की क्रियाशीलता, भाषाई आदतों का विकास, वाचन पर बल देना, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, गद्य साहित्य का मुख्य प्रकार या स्वरूप है। गद्य साहित्य का मुख्य प्रकार या स्वरूप है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें सर्जनात्मक गद्य। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 58 नंबर प्रश्न इसमें देखिए, गद्य साहित्य का आशय होता है। गद्य साहित्य का आशय होता है तो वो होता है दोस्तों अनुभूति होना, ज्ञान होना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक व दो दोनों। नेक्स्ट, निम्न में से पाठ्यक्रम निर्माण का सिद्धांत है। निम्न में से पाठ्यक्रम निर्माण का सिद्धांत है तो वो क्या है? तो वो है दोस्तों पढ़ने पढ़ाने का सिद्धांत है। दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, माध्यमिक स्तर पर गद्य शिक्षण की विधि प्रयुक्त करते हैं। माध्यमिक स्तर पर गद्य शिक्षण की विधि प्रयुक्त करते हैं तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है प्रश्नोत्तर विधि। तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। आगे देखिए मित्रों, अब अपन संस्कृत के जो साठ प्रश्न हैं वो यहाँ पे सॉरी तीस प्रश्न है वो कर लेते हैं, ठीक है। स्क्रीन के ऊपर आपको ज़्यादा ध्यान देना है क्योंकि क्योंकि मुझे संस्कृत है वो कम पढ़नी आती है, ठीक है, इसलिए ध्यान से देखिएगा मित्रों। देखिए इसमें तत्रा लकारो भवती बताइए, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है अपना इसमें कौन सा, तो वो है यमकम, ठीक है, यमकम। तो इसका राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, द्वादशाक्षरात्मकम छंद वर्तते बताइए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है वन सिस्टम। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, कदाचित नर्गयामय कविनाम समावेश है प्रवर्त है, बताइए, कदाचित नर्ग्यामय कविनाम समावेश है प्रवर्त है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें तस्याम। तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, उपकार इत्यत्र कह उपसर्ग है, उपकार इत्यत्र कह उपसर्ग है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें उप, तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें पैंसठ नंबर का प्रश्न है, खलु इति अवयव से प्रयोग है कस्मिन अर्थे भवति। खलु इति अवयव से प्रयोग है कस्मिन अर्थे भवति, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है एतेषु सर्वेषु अर्थेषु, दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर आगे। ठीक है, देखिए भूधातो लट लकारे प्रथम पुरुषे एक वचने रूपम, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों भवती। ठीक है, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, वो है इसमें चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए सर्व पुल्लिंग, सर्व शब्द से चतुर्थी विभक्तया एक वचनम रूपमस्ति, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सर्वस्व में, तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए ल्यूट प्रत्यय उदाहरणमस्ति, ल्यूट प्रत्यय उदाहरणमस्ति, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों करणम। इव मति यस्य सह है इति विग्रह वाक्य से पदम किम, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें देखिए मृत्ति पिंडमती। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें कौन सा, तो वो है मृपित पिंडमती, तो इसका राइट आंसर दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए शिवो वंद है इति शब्दे संधि है अस्ति, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है उत्व संधि है। नेक्स्ट जय इतस्य उदाहरण स्थानम अस्ति, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों तालु। नेक्स्ट कत्वा कत्वा प्रत्ययांत पदानाम अशुद्ध है, तो ये हो जाएगा दोस्तों गात्वा दात्वा हत्वा, चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए त्रयाणाम लोकानाम समारोह समस्त पदम भविष्यति, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों त्रिलोकी, तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें इसमें देखिए अस्थि शिर है समासम अभवत, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों भवरी, दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें देखिए विश्वन प्लस आत्मा का संधि विच्छेद क्या होगा, सॉरी इसका संधि क्या होगा इसमें बताइए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें डमू का डम गम संधि। ठीक है, डमू का डम गम संधि, तो इसका राइट आंसर चार नंबर ऑप्शन। आगे देखिए वृद्धि संधि विधायक सूत्रम, वृद्धि संधि विधायक सूत्रम, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें देखिए वृद्धिराज द्वेच। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए यह जागृति सह पावती, इस वाक्य में कौन सा सर्वनाम है, तो इस वाक्य में सर्वनाम हो जाएगा दोस्तों संबंधवाचक सर्वनाम। नेक्स्ट है इसमें देखिए अयम विद्वान है अस्ति है, इस वाक्य में किस प्रकार का विशेषण है, तो इसमें विशेषण हो जाएगा सार्वनामिक विशेषण। नेक्स्ट है उद्यान गांव से बाहर है।
बहिर् अस्ति, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। अस्सी नंबर प्रश्न इसमें देखिए, अहम प्रश्नम पृच्छामि, इस वाक्य को लोट लकार में लिखिए। तो इस वाक्य को लोट लकार में दोस्तों अहम प्रश्नम पृच्छामि, तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इक्यासी नंबर प्रश्न है, क्रियात्मक अनुसंधान के निष्कर्षों का रूप होता है। क्रियात्मक अनुसंधान के निष्कर्षों का रूप होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों व्यवहारिक रूप। तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, शिक्षक को जानकारी होनी चाहिए। शिक्षक को जानकारी दोस्तों छात्र की, पाठ्य वस्तु की, शिक्षण प्रक्रिया की, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी के। चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, क्या पाठ्य पुस्तकें संपूर्ण पाठ्यक्रम को परिभाषित करती है? तो दोस्तों नहीं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा नहीं। ठीक है, आगे देखिए, जिस विधि में शब्द द्वारा बालक को अक्षर ज्ञान कराया जाता है, जिस विधि में शब्द द्वारा बालक को अक्षर ज्ञान कराया जाता है, तो दोस्तों वो है शब्द द्वारा अक्षर परिचय। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। पिचासी नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, अधिगम परिस्थिति का निर्माण करने का आधार है। अधिगम परिस्थिति का निर्माण करने का आधार है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों शिक्षक विधि। तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, करके सीखने पर आधारित है। करके सीखने पर आधारित है तो दोस्तों वो है प्रायोजना विधि, करके सीखने पर आधारित है ये। आगे देखिए, शिक्षण उद्देश्य के भावनात्मक पक्ष किससे संबंधित है? शिक्षण उद्देश्य के भावनात्मक पक्ष किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों चारित्रीकरण से। तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भारत में शिक्षा तकनीकी को क्रियाशील बनाए रखने के कार्य करने वाली संस्था है। भारत में शिक्षा तकनीकी को कार्यशील बनाए रखने के कार्य करने वाली संस्था है तो वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों जाता है, तो ये जाना जाता है दोस्तों किस नाम से? तो कठोर उपागम के नाम से। नब्बे नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, बाल सभाएं प्राथमिक स्तर पर आयोजित करने का मुख्य उद्देश्य है, तो मुख्य उद्देश्य दोस्तों मौखिक अभिव्यक्ति परीक्षण है, ठीक है, प्रशिक्षण है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें आ, एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। अब दोस्तों जो अपन करने वाले हैं, ठीक है, ठीक है, वो प्रश्न होंगे दोस्तों सामाजिक अध्ययन के, और ये प्रश्न सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। साठ प्रश्न पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, वर्ष 1940 में अगस्त प्रस्ताव में क्या प्रभाव रखा गया था? तो क्या प्रभाव रखा गया था? तो दोस्तों वो है डोमिनियन, डोमिनियन स्टेट्स का प्रभाव रखा गया था, ठीक है। आगे देखिए, सुमेलित युग्म है, तो दोस्तों अपने को बताना है कि कौन सा युग्म है वो सुमेलित है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, अकाल आयोग उन्नीस सौ, सर एंटोनी मैकडोनाल्ड, सिंचाई आयोग उन्नीस सौ एक, सर कॉलिन स्कॉट मोनक्रिफ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त दोनों सत्य हैं, इसमें तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें नाइन्टी फाइव नंबर प्रश्न देखिए दोस्तों, किसने कहा उदय सिंह एक योग्य पिता का अयोग्य पुत्र था जिसने सिसोदिया रक्त को शर्मसार कर दिया? किसने कहा उदय सिंह एक अयोग्य पिता यानी कि सांगा उनके पिता थे का अयोग्य पुत्र था जिसने सिसोदिया रक्त को शर्मसार कर दिया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कर्नल जेम्स टोड ने कहा है ये। नेक्स्ट है, आगे देखिए, निम्न में से किसे दिल्ली के आठ सुल्तानों की सल्तनत का साक्षी कहा जाता है? किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है दोस्तों अमीर खुसरो को। चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने हिरण्यगर्भदान एवं तुला पुरुष दान यज्ञ संपन्न किया था? तो दोस्तों किसने किया था ये? तो ये किया था दंती दुर्ग ने। चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, वो है दोस्तों ग्वालियर का तेली का मंदिर, तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कथन ए और कारण आर दिया गया है, बताना है कौन सा सही है। तो देखिए, उदारवादी वास्तव में विश्वास रखते थे कि भारत के स्वशासन का एक संवैधानिक मार्ग था। कारण आर देखिए, उनकी ब्रिटिश न्यायप्रियता के प्रति दृढ़ आस्था थी। तो दोस्तों इसमें दोनों ही कथन सही है और ये इसका व्याख्या भी करता है, यानी कि आर ए की सही व्याख्या भी करता है। कूट भाषा में इसका सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, इसमें देखिए जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में अखिल भारतीय राज्य लोक परिषद का आठवां अधिवेशन उन्नीस सौ छियालीस में कहाँ पर संपन्न हुआ? तो दोस्तों ये संपन्न हुआ था बताइए कहाँ पर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उदयपुर में संपन्न हुआ था। यह पहला अधिवेशन था जो किसी रियासत में संपन्न हुआ था। ठीक है, एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। एक सौ एक नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए किस इतिहासकार ने मुबारक शाह खिलजी के संदर्भ में कहा है उसका दरबार वेश्याओं तथा भांडों का अखाड़ा था। सुल्तान औरतों के कपड़े पहनकर फूहड़पन के ठुमके लगाने का शौकीन था। वह न केवल दरबार में खुद को नंगा हो जाया करता था बल्कि अपने दरबारियों से भी ऐसा ही करवाता था। नंगा होकर दरबारियों के बीच दौड़ने का शौकीन था। साथ ही उसे अपने दरबारियों से अश्लील संकेतों और अश्लील शब्दों में वार्तालाप करने में अत्यधिक आनंद आता था। तो दोस्तों बताइए किसने कहा था ये? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये कहा था बर्नी ने। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। एक सौ दो नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए भारत में नील की खेती को इस कारण ग्रामीण गुलामी कहा जाता था क्योंकि किसानों को इस बात के लिए बाध्य किया जाता है, किया जाता था कि भारत में।
कि बताइए कि वे आवश्यक रूप से नील की खेती करें और आदेशित मूल्य पर उसे बेचें। एक नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 103 नंबर प्रश्न इसमें देखिए, किस मुगल सम्राट के शासनकाल में वकील को सर्वाधिक प्रधानता प्राप्त हुई? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अकबर के शासनकाल में। नेक्स्ट है, अरब लेखकों को अरब लेखकों के अनुसार किस राजवंश की स्त्रियां अपने चेहरे पर्दे में नहीं ढकती थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है राष्ट्रकूट। नेक्स्ट है, आगे देखिए, प्रोफेसर जाकोबी का मत है कि ऋग्वेद को लिखा गया था। बताइए कब लिख कब लिखा गया था ऋग्वेद को प्रोफेसर जाकोबी के अनुसार? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ईसवी पूर्व का तीसरा मिलिया। तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन से संशोधन के अंतर्गत भारतीय संविधान के मूलभूत कर्तव्यों को शामिल किया गया? तो ये तो सभी को पता है दोस्तों, मूल कर्तव्यों को शामिल बयालीसवें संविधान संशोधन में किया गया था। नेक्स्ट है, इसमें देखिए, भारत के राष्ट्रपति द्वारा बुलाई गई संयुक्त बैठक की अध्यक्षता निम्नलिखित में से कौन करता है? कौन करता है ये तो सभी को पता होगा। राइट आंसर हो जाएगा वो है लोकसभा का अध्यक्ष करता है। दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में से किसकी पीठ है? बताइए, निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में से किसकी पीठें हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इलाहाबाद, मुंबई, जबलपुर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, नौकरी में समान अवसर का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद में प्रतिस्थापित है? तो वो है अनुच्छेद 16 में। नेक्स्ट है, नवनिर्वाचन सुधारों के अंतर्गत मतदाता पहचान पत्रों का सुझाव किसने दिया था? नवनिर्वाचन सुधारों के अंतर्गत बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, विदेशों को भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधि मंडलों के लिए व्यक्तियों का नामांकन कौन करता है? तो व्यक्तियों का नामांकन कौन करता है? तो वो करता है संसदीय कार्य, ठीक है, मंत्रालय, संसदीय कार्य कार्य मंत्रालय। तो इसमें दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भारत में राष्ट्रपति पद के लिए प्रत्याशी का नाम प्रस्तावित होना चाहिए। तो दोस्तों किन्हीं दस निर्वाचक मंडलों के सदस्यों द्वारा, तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। तेरह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए अभिकथन है, चुनाव की घोषणा होते ही राजनीतिक दलों को आदर्श आचार संहिता का पालन करना होता है। कारणार्थ देखिए, आदर्श आचार संहिता को संसद ने अधिनियमित किया था। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, बताइए कौन सा सही है? तो इसमें देखिए, इसमें ए तो सही है किंतु आर है वो गलत है, तो इसमें दूसरा वाला पार्ट है वो गलत है और पहला सही है। इसमें निम्नलिखित में से कौन प्रथम जनजातीय लोकसभा अध्यक्ष थे?
कौन थे? तो वो थे दोस्तों पी ए संगमा। ठीक है, तो इसमें चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 115 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित याचिकाओं को भारतीय संविधान में दिए गए क्रम के अनुसार सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे सही क्रम में अपने को क्या करना है, व्यवस्थित करना है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले आएगा इसमें बंदी प्रत्यक्षीकरण यानी कि हेबियस कार्पस। ठीक है, उसके बाद में आएगा दोस्तों मेमेंडमस यानी कि मेंडेमस यानी कि परमादेश, ये आएगा दूसरे नंबर पे। फिर आएगा दोस्तों इसमें निषेध, ये तीसरे नंबर पे। फिर आएगा सर्टियरी यानी कि उत्प्रेक्षण, ये चौथे नंबर पे आएगा। और पांचवें नंबर पे दोस्तों को वारंटो यानी कि किस अधिकार से, तो ये पांचवें नंबर पे। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दो पाँच चार एक तीन, तो इसमें तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। लवणीय मृदा में उगने वाले पादपों में से किन के चूर्णों का मिश्रण मिलाया जाना चाहिए? तो किन के चूर्णों का मिश्रण मिलाया जाना चाहिए? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों डोलोमाइट एवं चूना पत्थर। चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, पारितंत्र का गतिक हृदय कहलाता है, पारितंत्र का गतिक हृदय कहलाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ऊर्जा प्रवाह है वह खनिज चक्र है। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे तेजी से यानी कि तेजी के साथ घटता जा रहा प्राकृतिक संसाधन कौन सा है? तो वो है दोस्तों वन। दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा वन। आगे देखिए, गंगा नदी में कोलीफार्म जीवाणुओं के प्रचुर मात्रा में पाए जाने का प्रमुख कारण क्या है, बताइए। तो प्रमुख कारण क्या है? तो वो है दोस्तों जल में अधजली लाशों को प्रभावित करना। एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, यदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पतियां समाप्त हो जाए तो किस गैस की कमी होगी? तो दोस्तों वो है ऑक्सीजन की कमी होगी। चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, जल शुद्धिकरण प्रणालियों में पराबैंगनी यानी कि अल्ट्रावायलेट विकिरण की क्या भूमिका है? तो क्या भूमिका है बताइए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे यह जल में उपस्थित नुकसानदेह सूक्ष्म जीवों को निष्क्रिय कर देती है। तो इसमें पहला कथन सही है, बाकी इसमें दो गलत है। यहाँ पे अपने को सही कथन बताना था, सिर्फ और सिर्फ पहला सही है। एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, थट्टेकाड पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है केरल में। नेक्स्ट है, वह एकमात्र सेंचुरी जहाँ कश्मीरी महामृग पाया जाता है, कहाँ पर पाया जाता है बताइए? तो ये पाया जाता है दाचीग्राम, जम्मू कश्मीर में ये उद्यान है, राष्ट्रीय उद्यान। आगे देखिए, किस देश से डोडो पक्षी विलुप्त हो गया? किस देश से डोडो पक्षी विलुप्त हो गया? तो वो है मॉरिशस से विलुप्त हो गया। नेक्स्ट है, भारत में गेहूं का जीन बैंक स्थित है। भारत में गेहूं का।
तो कब हुई? तो ये दोस्तों उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर में हुई। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन नीति के भाग के रूप में भारत सरकार की वर्ष 2030 तक नवीकरणीय ऊर्जा को संस्थापित क्षमता को कहाँ तक बढ़ाने की योजना है? तो कहाँ तक बढ़ाने की योजना है बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों 350 गीगावाट तक। नेक्स्ट है, कम क्षेत्रफल में चावल की नर्सरी तैयार करने के लिए उपयुक्त विधि है, तो वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों डेपोग विधि। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें शुगर केन यानी कि गन्ना में प्रयुक्त शुगर शब्द किस भाषा से लिया गया है? तो ये लिया गया है दोस्तों संस्कृत भाषा से। आगे आगे देखिए, ऊसर भूमि सुधारक के रूप में प्रयुक्त रसायन है, तो कौन सा है? तो वो है दोस्तों कैल्शियम सल्फेट। नेक्स्ट है 132 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए बारह मेगावाट क्षमता के सौर ऊर्जा प्लांट के साथ देश में नंबर वन कौन सा राज्य है? बताइए, देश में नंबर वन कौन सा राज्य है? तो वो है दोस्तों अपना इसमें राजस्थान। नेक्स्ट है, राजस्थान के किस जिले में राष्ट्रीय राजमार्गों की न्यूनतम लंबाई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें करौली। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, राजस्थान की किस डेयरी को राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की ओर से उत्तर भारत की सर्वश्रेष्ठ डेयरी का पुरस्कार प्रदान किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है जयपुर डेयरी। एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बारह जिले में घोड़े की नाल के आकार की पहाड़ी कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों रामगढ़ के निकट। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा इसका मैं तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, कथोड़ी जनजाति में आराध्य देव कौन से हैं? बताइए, कथोड़ी जनजाति में आराध्य देव कौन है? तो वो है डूंगर देव, बाघदेव। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त दोनों। नेक्स्ट है, कौन से भील धोती बड़ी और पगड़ी से शरीर को ढकते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों पोतीदा भील। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, वह दुर्ग जिसके चारों ओर ईंट, मिट्टी और पत्थर की तस्वीरों रो कारखानों किस चित्रकला शैली की विशेषता है? तो ये दोस्तों नाथ द्वारा शैली की विशेषता है। दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, जैनियों द्वारा भाद्रपद दशमी को मनाया जाने वाला त्यौहार है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों सुगंध दशमी। नेक्स्ट है, सामाजिक विज्ञान शिक्षण की वह कौन सी पद्धति है जो दोषपूर्ण होते हुए भी सर्वाधिक रूप से प्रयुक्त होती है? बताइए। तो वो है दोस्तों अपना इसमें व्याख्यान विधि। चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, विद्यार्थियों को इतिहासकारों के समान सोचने के लिए प्रोत्साहित करने हेतु कौन सी विधि सर्वाधिक उपयुक्त होगी? तो वो है दोस्तों संश्लेषण विधि। तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सामाजिक अध्ययन में मूल्यांकन की कौन सी विशेषता नहीं है? तो कौन सी विशेषता नहीं है? तो यह यांत्रिक जांच प्रक्रिया है, तो ये इसकी विशेषता नहीं है। एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पाठ्य पुस्तकों को सभी क्षेत्रों और सामाजिक समूहों का प्रतिनिधित्व करने करने वाली बनाने के लिए। तो दोस्तों इसमें जो कथन दे रखे हैं देखिए कौन सा सही है इसमें। तो स्थानीय संसाधनों से प्रासंगिक स्थानीय सामग्री शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का भाग होनी चाहिए। तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, दस वर्षीय विद्यालयीय शिक्षाक्रम की अनुशंसा की है, तो ये अनुशंसा की है दोस्तों कोठारी शिक्षा आयोग ने। चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, हमारे जैसे विविधतापूर्ण समाज में पाठ्य पुस्तकें इस प्रकार की होनी चाहिए कि इस प्रकार की होनी चाहिए कि सभी क्षेत्रों एवं सामाजिक समूहों का उनसे जुड़ाव हो। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सामाजिक अध्ययन का क्षेत्र परिवार, पास पड़ोस, राज्य, राष्ट्र तथा विश्व में यानी कि विश्व से संबंध पक्षों में समाज का अध्ययन होता है, यह कथन है। सामाजिक अध्ययन का क्षेत्र परिवार, पास पड़ोस, राज्य, राष्ट्र तथा विश्व से संबंध पक्ष। शिक्षण कक्षा आठ के छात्रों को गहन अध्ययन के लिए प्रकरण देना चाहता है, निम्नलिखित में से सबसे उपयुक्त कौन सा होगा? तो सबसे उपयुक्त कौन सा होगा? तो वो होगा भूकंप। तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कक्षा प्रथम और द्वितीय में सामाजिक अध्ययन को क्या नाम दिया जाता है, क्या नाम दिया गया है? तो दोस्तों ये दिया गया है पर्यावरण अध्ययन। दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, नागरिक शास्त्र नागरिकता का विज्ञान और दर्शन है, यह परिभाषा किसकी है? तो यह परिभाषा दोस्तों प्रोफेसर पुणताम्बेकर की, की परिभाषा है ये। तो तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये मैंने आज आपको जो इक्कीस नंबर का मॉडल पेपर है वो कंप्लीट करवा दिया है। कल अपना नया मॉडल पेपर आएगा, ठीक है, और वो भी शानदार लेवल का आएगा, ठीक है। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।